प्रिय विद्यार्थियों, आरसीआई की ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। और जैसा कि आपको पता है कि हमने चैप्टर नंबर टू, थ्री और फाइव कंप्लीट कर लिए हैं और थर्टीन पॉइंट वन और थर्टीन पॉइंट टू भी कंप्लीट हो गई है। आज से हम थर्टीन पॉइंट थ्री को स्टार्ट कर रहे हैं और थर्टीन पॉइंट थ्री क्या है? दो सदिशों का सदिश गुणनफल। देखिए, इस क्लास में मैं आपको कंप्लीट थ्योरी पढ़ा रहा हूं। मैं आपको दो सदिशों का सदिश गुणनफल पढ़ा रहा हूं, तो इस पर ध्यान देना है ना। देखो, माना कि आज की क्लास में हम कंप्लीट थ्योरी पढ़ेंगे, तो देखिए, माना कि दो सदिश ए वेक्टर तथा बी वेक्टर है, तब इनका सदिश गुणनफल क्या होगा बोलो? ए सदिश इंटू बी सदिश क्या होता है? ए बी साइन थीटा और क्या होगा? N cap. ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। जहां पर एन कैप है वो क्या है? ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के लंबवत इकाई सदिश। जहां एन कैप क्या है? ए वेक्टर तथा बी वेक्टर के लंबवत इकाई सदिश। तो देखो, मैं एक बात और क्लियर कर दूं आपको हल्की सी। देखो, एक ए है और एक बी है, तो इधर क्या आएगा? ए क्रॉस बी। इसका मतलब समझना, आप ये समझ के चलो कि जो आपके फर्श है, ग्राउंड है, उस पे आपके एक ऐसे मान के चलो कि ये आपका ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है। ध्यान दीजिए, ये आपका क्या है? ए वेक्टर है, ये यूं फर्श में गिरा हुआ है, आप ये मान के चलो। ये आपका क्या है? कोई ये आपका बी वेक्टर है, मतलब, और जो ए क्रॉस बी होगा ना, वो इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा, मतलब इन दोनों के लंबवत होगा, या तो वो यूं होगा और या फिर वो नीचे होगा। आई बात समझ में? ये आपका ए वेक्टर है, ये आपका बी वेक्टर है, और ये अगर यूं है किसी भी किसी भी कोण पे हो सकते हैं, तो इन दोनों का जो क्रॉस प्रोडक्ट करोगे तो ए क्रॉस बी आएगा, और वो ए क्रॉस बी कैसे होगा, यूं। और ये जो ए क्रॉस बी है ना, यही एन कैप होता है। ये देखो ए क्रॉस बी, और ये क्या है, नीचे भी ए क्रॉस बी, भाई लंबवत तो नीचे भी है और लंबवत ऊपर भी है, तो ए क्रॉस बी करने पे क्या आएगा, ए क्रॉस बी करने पे क्या आएगा, ए और बी के लंबवत आएगा। और जो एन कैप है वो भी मैं बताने वाला हूं कि एन कैप ए और बी के लंबवत इकाई सदिश है, ये तो लंबवत सदिश है। ए लिख देता हूं मैं, ए क्रॉस बी, ए तथा बी के लंबवत सदिश। आप इसे यह भी बोल सकते हो कि ए और बी से बनने वाले समतल के लंबवत सदिश, ये भी बोल सकते हो, एक ही बात है। अब इस चीज को समझ पाए कि नहीं समझ पाए? ये तो क्या है, लंबवत इकाई सदिश है, जबकि ये इकाई सदिश हो ऐसा आवश्यक नहीं है। आ गई ना बात समझ में? मतलब ए और बी के लंबवत इकाई सदिश है ये तो एन कैप तो, और ए क्रॉस बी क्या है, ए तथा बी के लंबवत सदिश है केवल। तो ध्यान देना, अब यहां से देखो एन कैप बराबर क्या आएगा, A vector cross B vector upon में ए बी और क्या होगा, साइन थीटा। यहां तक समझ में आ गया होगा। और जहां ये थीटा है वो आपका क्या होगा, zero less than equal to theta less than equal to pi, मतलब जीरो से और पाई के बीच में ही क्या होगा, थीटा आपका लाई करेगा। तो इतना आपको समझ में आया। उसके बाद देखो ये समझ में आया। उसके बाद इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करते हैं। देखो एन कैप को अभी मैंने फाइंड आउट नहीं किया है, अब एन कैप की बारी है। देखो चूंकि ए क्रॉस बी क्या होता है, ए बी साइन थीटा और एन कैप। अब देखो दोनों तरफ मापांक लेने पर तो क्या होगा बच्चों, ए क्रॉस बी, उसके बाद में बोलो मापांक में ए बी साइन थीटा और एन कैप। अब ध्यान दो, अब बड़ा इंटरेस्टिंग बात आएगा।
देखो ये मैग्नीट्यूड है, ये तो हमेशा पॉजिटिव आएगा, आपको बता रखा है। ये मैग्नीट्यूड है, हमेशा पॉजिटिव आएगा। पॉजिटिव के क्या मापांक लगाओ भाई, मापांक तो उस चीज के लगाते हैं ना जो नेगेटिव होता है। मापांक का मतलब क्या होता है कि जो नेगेटिव है उसको पॉजिटिव बनाना है बस। और sine theta, sine theta, theta कहां से, जीरो से और पाई के बीच में है, मतलब प्रथम और द्वितीय चतुर्थांश है। और आपको पता है कि पहले और दूसरे चतुर्थांश में साइन थीटा धनात्मक होता है, इसलिए इसे भी बाहर निकाल लो। अब बच क्या गया, एन कैप। और एन कैप क्या है, आपका इकाई सदिश है। इकाई सदिश का मैग्नीट्यूड क्या होता है, परिमाण क्या होता है, एक होता है। तो क्या होगा, ए सदिश गुणा बी सदिश, मापांक लगाया और बच क्या गया, ए बी और साइन थीटा। इसका मतलब ये तो क्या है, वन है, इसको तो छोड़ दिया। अब देखो ध्यान देना, ए बी साइन थीटा यही है कि नहीं है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए आप लिख सकते हो, वैसे मैं आपको ये जब नोट्स आपके पास सेंड करूंगा तो वहां पर मैं इनको बहुत ही सही तरीके में लिख के भेजूंगा। आप ये मत सोचना कि कौन सा कहां लिखें, ये आपको नोट्स प्रॉपर लिखे मिलेंगे, लेकिन आप जब इनको समझो उस टाइम बड़े ध्यान से समझना है इन चीजों को। तो देखिए n cap equal to A cross B upon में, और ये क्या है, ये क्या है, देखो सेम है ना, और वो किसके इक्वल है, ए क्रॉस बी। तो आपको मैं क्लियर कर दूं कि ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रहना है, क्योंकि इस फॉर्मूले पर बेस्ड काफी क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो आप इसे पूरा नोट करिए। अब हम आज आपको क्लास में हमने क्या बताया कि ए और बी का जो भी सदिश गुणनफल होता है उसे हम ए क्रॉस बी से रिप्रेजेंट करते हैं, और इसे क्या लिखते हैं, A B sine theta n cap, जहां थीटा क्या होता है, जीरो से और पाई के बीच में होता है। तो एन कैप क्या होगा, ए तथा बी के लंबवत इकाई सदिश है, और ए क्रॉस बी क्या है, ए तथा बी के लंबवत सदिश है, इसका इकाई होना आवश्यक नहीं है। और हमने देखो यहां से निकाला एन कैप बराबर क्या है, ये आ गया। उसके बाद हमने ये समझा और हमने देखा ये और ये तो भाई एक समान है, तो हमने क्या किया, n cap equal to this one. ठीक है, आज के लिए इतना ही है।